दोस्तो बॉलीबुड में ड्रक्स के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और इन पर कारवाय भी तेजी से NCB द्वारा की जा रही है फिलहाल दोस्तो बड़ा नाम जो की सामने आया है आरियन खान, बॉलीबुड के किंग खान, सारू खान के बेटे आरियन खान को यहाँ पर गिरफतार कर लिया गया है NCB द्वारा, अब उनसे पूस्ताच की जा रही है यह मामला पूरे देश में तूल पकड़ चुका है और इसी बीच सारू खान का बहुत पुराना एक इंटर्विव का क्लिप दोस्तो वायरर हो रहा है सोसल मीडिया पे आपको बता दू कि जहां पे गौरी खान और खुद सारू खान उस इंटर्विव में बैठे हुए हैं जहां पत्रकार सारू खान से पूछते हुए कहती हैं कि आप क्या चाहते हैं कि आपका बेटा बड़े हो कि कैसा बने तो इस सवाल के जवाब में सारू खान बोलते हैं कि मैं चाहता हूँ कि जब दो साल का बेटा हो या तीन साल का बेटा हो तो वो ड्रग्स ले लड़कियों के साथ सेक्स करें तो ऐसी ऐसी बाते जब वो बोलते हैं तो अब वो दोस्तो क्लिप जादा वाइरल हो रही है तुकि आपको बता दूँ कि आरियन खान को गिरफतार कर लिया गया है और अलग-अलग यूजर इस पे अलग-अलग टिपनी दे रहे हैं उसका ये कहना है कि जो आरियन खान ने किया वो बिल्कुल अपने बाप का सपना पूरा कर रहे हैं जैसा कि उन्होंने इंटर्व्यू में बोला था और वो दोस्तो अब काफी जादा वाइरल हो रहा है सोसल मीडिया पे कई लोगों का गुसा बिल्कुल सारु खान पे फूट रहा है और वो कमेंट कर रहे हैं कि ऐसे पेरेंट्स भारत में किसी को ना दिया जाए पल की दुनिया में ना दे किसी को जो अपने बेटे से ये उपिक्छा करे कि आगे जाके बड़े होकर वो ड्रक्स ले और अगर वो अच्छा बच्चा बनता है तो ये भी सारु खान कहते हैं इंटर्यू में कि मैं उन्हें घर से निकाल दूँगा इस पर आपका क्या कहना है दो तो कमेंट सेक्षन में जरू लिखिए